अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, बहुत ही ज़बरदस्त नौकरियाँ public sector hospital में जो नई भर्तियाँ आई हैं, बगैर एक्सपीरियंस के भी अप्लाई कर सकते हैं। कौन सी नई असामियाँ हैं, तो वीडियो को फुल वॉच करना है, फिर ही आपको मुकम्मल update के बारे में पता चलेगा। तो अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि जब भी कोई इस तरह की jobs का update आए तो आपको पहले मिल सके। तो चलिए यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिना टाइम वेस्ट किए। तो दोस्तों आपने सिंपल गूगल पर आना है, गूगल पर टाइप करना है job lover J O B job L O V E R Z, ये लिखने के बाद आपने सर्च कर देना है। जैसे सर्च करोगे यहाँ पर आपको पहली वेबसाइट देख सकते हैं, आपने क्या करना है इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं latest job, government jobs, private jobs, आपको jobs के रिलेटेड डेली update यहाँ पर देखने को मिलती है। तो आप इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, कोई भी jobs के रिलेटेड update हासिल कर सकते हैं। तो टू डे jobs डेट पर आऊँगे तो यहाँ पर जो है देख सकते हैं बैतुल माल में यहाँ पर नई असामियाँ हैं, पाकिस्तान एयरफोर्स में नई असामियाँ आई हैं और फ्रंट कॉप्स में असामियाँ हैं। तो अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑफिशियल advertisement दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है इसका advertisement का लिंक आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा, तो वहाँ पर भी जाकर जो है advertisement को पढ़ सकते हैं। तो advertisement की जो है मुकम्मल update दूंगा। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको पहले असामी जो देखने को मिली है, चीफ मेडिकल ऑफिसर की असामी है। मास्टर डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी पैकेज जो है यहाँ पर दो लाख उन्नीस हज़ार जो है मंथली सैलरी होगी। उसके बाद यहाँ पर जो आपको चीफ मेडिकल ऑफिसर की असामी है एडमिन स्टाफ में। उसके बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करें, यहाँ पर डायरेक्टर मेडिकल एडमिन की असामी है। इसके बाद जो है प्री मेडिकल ऑफिसर की असामी देखने को मिली है। इसमें जो है anaesthesia, plastic surgery, orthopaedic surgery और जनरल सर्जरी की असामी है। मास्टर डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है एक लाख पैंसठ हज़ार सैलरी होगी। उसके बाद pre medical officer operative dentistry की असामी है। उसके बाद यहाँ एस आर मेडिकल ऑफिसर की असामी है, जिसमें plastic surgery, orthopaedic surgery, general surgery, chemical pathology, neurology, gastroenterology, oncology, medicine, histopathology की असामी यहाँ पर देखने को मिली है। तो बगैर एक्सपीरियंस के आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी पैकेज जो है यहाँ पर एक लाख तैंतीस हज़ार सैलरी होगी। उसके बाद मैनेजर की असामी है, उसके बाद मेडिकल ऑफिसर की असामी है, उस ऑप्टोमेट्रिस्ट की असामी है। उसके बाद जो है यहाँ पर स्पीच थेरेपी की असामी है। उसके बाद डाइटिशियन की असामी है, मास्टर डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं, अट्ठानवे हज़ार सैलरी होगी। उसके बाद नर्स की यहाँ पर देख सकते हैं असामी देखने को इकहत्तर हज़ार यहाँ पर सैलरी होगी। उसके बाद जो है स्टार्ट होती है असामियाँ जो है टेक की। वन में medical H board chamber operator और डाइविंग मेडिकल टेक्नीशियन की असामी है, जिसमें यहाँ पर पचास हज़ार सैलरी होगी और इंटरमीडिएट वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है नर्सिंग असिस्टेंट की असामी है, जिसमें जो है बयालीस हज़ार सैलरी होगी। उसके लिए यहाँ पर आपको T T class two nursing course किया हो तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है टेक टू की असामी है, जिसमें जो dentistry, E E G, operating operation theatre, assistant, audiometry, radio radiographer, anaesthesia, pathology और फार्मेसी के असामी है। तो यहाँ पर बता दूँ, यहाँ पर मैट्रिक और एफएससी वाले अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी पैकेज जो है बयालीस हज़ार सैलरी होगी, बगैर एक्सपीरियंस का भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अप्लाई कैसे करना है तो अप्लाई करने का तरीका बता देता हूँ। यहाँ पर जो है career jobs one seven three seven dot com पर जाकर जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट आपको यहाँ पर बता देता हूँ चार अप्रैल 2022 है, तो इससे पहले पहले आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका अप्लाई करने का लिंक आपको वेबसाइट पे भी मिल जाएगा या डायरेक्टली आप career jobs one seven three seven पर जाकर जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है आपको तमाम रिक्वायरमेंट्स और jobs के लेटर आपको देखने को मिल रही है। बाकी जो अप्लाई करने का बटन आ, तो ये मैं आ चुका हूँ career jobs one seven three seven की वेबसाइट पर। सबसे पहले आपने जो है अपने अकाउंट क्रिएट करना, अगर पहले अकाउंट बनाया तो आपने ईमेल और यहाँ पर पासवर्ड लिखकर जो है लॉगिन करें। तो सबसे पहले आपने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। क्रिएट करने के बाद यहाँ पर जो है देख सकते हैं आपको नीचे सबसे पहले अपना शनाख्ती card, email, password, retype password लिखना है। उसके बाद जो है क्वेश्चन सेलेक्ट कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, फेवरेट कलर हो तो यहाँ पर फेवरेट कलर का नाम लिख देना है। उसके बाद वेरिफिकेशन कोड लिखने के बाद जो है रजिस्टर नाउ पे बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है आपने नीचे यहाँ पर साइन इन करके जो है अपने सबसे पहले अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट करना है और जिस असामी पर अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो है न्यू ओपनिंग पे क्लिक किया तो मैंने यहाँ पर देख सकते हैं तमाम असामियों के नाम देखने को मिला है। जिस असामी पर अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपने अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने इसे तमाम रिक्वायरमेंट्स यहाँ पर रीड कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी तमाम jobs के रिलेटेड update. तो होप मेरी वीडियो पसंद आई होगी, लाइक और शेयर कर दो। इस तरह मैं डेली update देता रहता हूँ। तो मिलते हैं इसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।